खबर समय जगत में आपका स्वागत है मैं अर्शिदा जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर स्वास्त केंद में उपसित डॉक्टर प्रतीबा बागरान ने अमर्जेंसी में प्रात्मिक उप्चार कर मरीज को खरगोंजिला हॉस्पिटल रेफर कर दिया जहां वशीर को म्रत घोशित कर दिया वीकन गाउं सामोदा एक स्वास्त केंद लगाता डॉक्टरों की कमी से वशीर को समय पर इलाज ना मिलने पर और म्रती हो जाने पर नगर में जन प्रतिनी दियो एवम नागरी को द्वारा अनुविभागी अधिकारी त्रिलोचन गोड को राजिपाल के नाम ग्यापन सोपा जिसमें मांग की गई कि भीकन गाउं सामोदा एक स्वास्त केंद में शाषन द्वारा डॉक्टर को न्यूक्त किया जाए क्योंकि कई बीमारियों से ग्रसित मरीजों को सासकी अस्पताल में समय पर इलाज नहीं मिलने से जूजना पड़ता है शाषन अगर सामुदा एक स्वास्त केंद में डॉक्टरों की न्यूक्ती करता है तो समय पर मरीज जो को सही उपचार से भविश्य में कोई भी आप रिये घटना से बचा जा सके हिंदू मिसलिम दोनों समाज के वुद्धु जीवियों ने शासंट से मांग की है कि सरकार जल्द से जल्द भीकन गाउं सामुदाहिक स्वास्त केंद को बदलकर उपजिला इस्तर पर सिविल स्वास्त की व्यवस्ताएं सुचारू रूप से करें मगर तब तक डॉक्टरों की न्यूक्ति की जाएगी तब तक बसीर के परिवार को आर्दिक मदद दी जाए केंद्र में आज एक युवक की मृत्य हो गई हाट अटेक्स है बता रहे हैं कि वह लाइन में लगा तो क्या पुरा विशा रहा है यह साफ करेंगे ताकि यहां पर जो डॉक्टरों की कमी है उसको पूर्टी की जा सकते हैं सर इसे युवक के मरत्यू के मरत्यू होने के बाद में नगर में एक माहौल अलग सा बना हुआ है क्या प्राविशा माहौल उसको ऐसा मेरे को अबगत कराएगा कि उसको फिर यहां से जैसे कि वहां पर जिलास पताल रिफर किया गया उसके बाद दो पीम अगेर रिपूर्ट बात जान करी पर चलेगी तो पताल में आज की हुआ कि रजय गती रुकने से मत्यू हो गई है क्या पूरा विशाद आई है इस पेसेंट को डक्तर प्रतिरा मेडम के दुवारा देखा गया था लगपक साड़े बारा बजी तो उनका अनुसार उनको चेस पेंड के साथ आया तो पेसेंट और मेडम ने जैसे देखा कि कुछ काईटिक प्रोब्लम लग रही है तो उसको प्रात्मिक पुचार के परस जिला से किसले खरगोन रिप्रिक कर दिया गया तो अच्छों सुनने मैं आए सारास्ते में उसकी मिलती हो गई हां सब्सक्राइब द्वारा बताया गया को उसकी साथ डेथ हो गया आखर जानी पाया ओ खरगोन खबर समय जगत के लिए भीकन गाउं से संजे एसकुमार गीते की रिपोर्ट खबर समय जगत एक संदेश पूरा देश एक आगास सच दिखाने का हम है आपकी आवाद